रात में हुई हलकी बारिश के बाद तापमान में और मौसम में काफी तब्दीली जहां अधिक्तम तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है वहीं निम्तम तापमान भी काफी कम हुआ है बात हवा की सेहत की करें तो इसमें भी थोड़ा बहुत सुधार दिखाई दिया है आज इस समय सौमार की सुबह अधिक्तम तापमान 17 डिग्री सेंटिग्रेट यहां करीब 5 डिग्री का अंतर बारिश के बाद जो तापमान 22 और 32 डिग्री तक पहुँच रहा था बारिस के बाद 17 डिग्री पर आ चुका है और उस ऐसा ही हाल नियुंतम तापमान का भी है नियुंतम तापमान इस समय मेरट का 6 डिग्री सेंटिग्रेट जी हां कल रात यानि रईवार की रात हल्की बारिस ने मौसम को बदल कर रख दिया एक युवाई जो की काफी बढ़ रहा था मेरट हर आसपास के जिलों का वो भी कुछ थोड़ा सुधरा यानि एक युवाई इस समय मेरट का 240 तीन साड़े 300 तक पहुँचा एक युवाई 240 और 250 पर आ चुका है मौसम भीभाग की माने तो अभी चार दिन तक लगातार इसी तरीके से मौसम बना रहने की उमीद है मौसम में ये बदलाव पश्चिमी विछोब के चलते है यहाँ उत्री हमाले के उपरी छेतर में हावा का दबाव पश्चिमी विछोब बना रहा है जिसके चलते मौसम में बदलाव आया है क्रिशी अनुसंधान संस्थान मोधिपुरम के वरिष्ट क्रिशी मौसम बैग्यानिक डाक्टर अन्सुभास की माने तो चार दिन के बाद फिर से कडाके की ठंड पढ़ने की संभावना जता ही जा रही है हलाकि आज सुवे से धूप काफी तेज निकली हुई है आस्मान बिल्कुल साफ आप देख सकते हैं कैसे सुराज आज पूरे अपने तेवर में आस्मान करना जा रहा पूरा निला आस्मान हलाकि आज मौसम साफ रहेगा और कल्यानी मंगलवार को एक बार फिर बारिश लोगो सराबोर कर सकती है मेरा इस्सान पत्रिका के लिए मेरट से के पितर पर्ट कर दो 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 प्राइब कर दो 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 आस्मान